नमस्कार, आप सबका आपकी चैनल में स्वागत है। आज हम डिस्कशन करेंगे एक स्टॉक के बारे में, जो स्टॉक मैंने टेलीग्राम चैनल पे शेयर करा था एंड बताया था इसका detail में डिस्कशन करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इसका detail में डिस्कशन। तो स्टॉक का नाम है NEWGEN SOFTWARE। दोबारा रिपीट करता हूँ, NEWGEN SOFTWARE। अब इसका चार्ट किस तरह से बना है, अभी का जो आप चार्ट देख रहे हो ये अभी थोड़ी देर में हम समझते हैं। उसके पहले past में किस तरह से मूवमेंट आई थी वो थोड़ा एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं हम। तो आप ध्यान से देखेंगे कि यहाँ पे काफ़ी कंसोलिडेशन के बाद आप यहाँ पे देखेंगे 2019, 2018 काफ़ी लंबा एक कंसोलिडेशन हो रहा था एंड मूवमेंट स्टार्ट हुई थी इस जगह से। आप देखेंगे यहाँ पे जो टर्न अराउंड एरिया जो है, राइट, यहाँ पे जो पिवोट पॉइंट है तो वहाँ से आपको देखने को मिला था। तो इस जगह पे यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ था एंड उसके बाद ब्रेकआउट हुआ था। अब ऐसा नहीं है कि ये डायरेक्टली यहाँ पे ही ब्रेकआउट हुआ, यहाँ से लेके ये बॉटम से लेके यहाँ तक की जर्नी आप देखेंगे तो आपको आइडिया आएगा। एंड आप साथ में वॉल्यूम भी देखें कि आपको बीच में बड़े-बड़े स्पाइक आपको देखने को मिलेंगे एंड यहाँ पे एकदम से ज़्यादा वॉल्यूम आपको देखने को मिला था। अब यहाँ पे आप देखेंगे इस जगह पे तो यहाँ पे भी एक लंबा कंसोलिडेशन जो 2021 जुलाई मंथ अराउंड यहाँ पे पीक लगा था उसका 750 अराउंड, उसके बाद कंटिन्यूअसली यहाँ पे डाउन मूवमेंट में चल रहा था। एंड यहाँ पे आप देखेंगे, अब ध्यान से देखना आप यहाँ पे किस तरह से ये मूवमेंट हुआ है। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, आप यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे इस एरिया में, राइट। तो आ, यहाँ पे जो हॉरिजॉन्टल लाइन आप आ, मैंने ड्रॉ करी है आप देख सकते हो। यहाँ पे क्यों ड्रॉ करी है अभी आप ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे ये पीक लगा था, उसके बाद यहाँ पे डाउन मूवमेंट जाके कंसोलिडेशन करा, फिर डाउन मूवमेंट आया, कंसोलिडेशन करा, फिर यहाँ पे एक डाउन मूवमेंट आया एंड यहाँ पे जो हाई लगाया था वो हाई यहाँ पे ब्रेक कर दिया। आप देख रहे हो इस जगह पे, इस जगह पे ब्रेक कर दिया यहाँ पे एंड उसके बाद वापिस अपसाइड मूवमेंट करना स्टार्ट कर दिया। मैं यहाँ पे एक्सटेंड करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे ये लाइन में आपको राइट। तो आप देखेंगे अब यहाँ, यहाँ पे पीक लगा था, यहाँ पे बॉटम बना, यहाँ पे दूसरा बॉटम अटेम्प्ट लगा एंड उसके बाद यहाँ पे ये ब्रेकआउट हुआ। यानी कि आप कह सकते हो स्टेज वन से स्टेज टू में अभी चल रहा है एंड यहाँ पे कंसोलिडेशन होके अगेन एक बार ब्रेकआउट हुआ। तो आप ध्यान से देखेंगे तो हर एक जो मूविंग एवरेज है उसके अबव यहाँ पे ट्रेड कर रहा है एंड वॉल्यूम बिल्डअप होना स्टार्ट हो चुका है। आप ध्यान से देखेंगे इस जगह पे तो यहाँ पे भी वॉल्यूम बिल्डअप हुआ है एंड करंटली आप देखेंगे इस जगह पे जहाँ पे अप्रैल मंथ की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे भी वॉल्यूम बिल्डअप होना स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पे क्या है कि धीरे धीरे करके एक अपसाइड की ओर मूवमेंट कर सकता है। जहाँ पे ओवरहेड सप्लाई आप देख रहे हो, यहाँ पे है ओवरहेड सप्लाई, यहाँ पे है, तो यहाँ तक ये मूव कर सकता है। तो आप यहाँ पे मूविंग एवरेज भी आप लगा सकते हो। मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। जैसे आप मूविंग एवरेज आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो आपको दिखेगा जो यहाँ पे ब्लू कलर का है वो 50 डेज मूविंग एवरेज का है। तो जब तक ये 50 डेज मूविंग एवरेज की अब वो यहाँ पे सस्टेन कर रहा है तब तक एक ट्रेंड पॉजिटिव बना रहेगा एंड जैसे ही ब्रेक करता है तो ये 200 डेज मूविंग एवरेज के आसपास उसको टेस्ट करने जा सकता है, राइट। तो इसके नीचे जाएगा तो वीक हो जाएगा, मतलब 200 डेज मूविंग एवरेज के नीचे जाएगा तो पूरा ट्रेंड वीक हो सकता। तो इस तरह से जब तक यहाँ पे ये डाउन आएगा वापिस ऊपर जाएगा, डाउन आएगा ऊपर जाएगा, तो ये मतलब ये इस तरह से चलता है। ऐसे नहीं है कि यहाँ से अपसाइड स्टार्ट हुआ है तो कंटिन्यूअसली अपसाइड जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि यहाँ पे ये ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद यहाँ पे कंसोलिडेशन करा एंड धीरे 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 करके यहाँ पे अभी पहुंचा, राइट। माइट भी यहाँ पे आप थोड़ा सा अपसाइड जाके एक कंसोलिडेट करेगा एंड वापिस यहाँ से एक अपसाइड आपको देखने को मिल सकता है, राइट। तो आप यहाँ पे लेवल आप देखें कि कहाँ पे किस तरह से ये स्ट्रक्चर बना है, कहाँ कहाँ पे ये सपोर्ट ले रहा है, थोड़ा आप समझने की कोशिश करेंगे तो आगे किस तरह से मूव कर सकता है उसका एक आपको आइडिया लगेगा एंड आप इजीली ट्रेड कर पाएंगे, राइट। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।